हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं निशा अरोड़ा वेलकम करती हूँ आप सभी का easy easy life YouTube channel पर। आज हम पढ़ने वाले हैं जयंत महात्रा महापात्रा के बारे में, who is recognised as a Indo English writer. ये इनकी तस्वीर है जो आप देख सकते हैं जयंत महापात्रा जी की। देखिए, जयंत महापात्रा एक ऐसा नाम, ऐसी शख्सियत है जिनके बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, काफ़ी वेरिएशंस हैं। जयंत महापात्रा का जो जन्म होता है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर 1928 को होता है कटक उड़ीसा में। इनके जो फादर है लेमल महापात्रा और इनकी माँ का नाम है सुधांशु बाला दास। ठीक है, जयंत महापात्रा अपनी जो स्टडी है वो कहाँ करते हैं? स्टीवर्ट स्कूल कटक में करते हैं। He completed his MSc in physics from Patna University Bihar. Patna University Bihar से ये अपनी एमएससी कंप्लीट करते हैं, मास्टर ऑफ साइंस करते हैं फिजिक्स में। He began his literary, uh, sorry, teaching career as a lecturer in physics in 1949. उन्नीस सौ उनचास में ये अपना फिजिक्स में एज अ लेक्चरर काम करना शुरू कर देते हैं and he retired as a reader of physics in 1986. 1986 में ये फिजिक्स के पोस्ट से रिटायर भी होते हैं। He has authored 27 books in poems of which 7 are in Odia and the rest in English. इनकी लगभग 27 बुक्स हैं जिसमें से 7 उड़िया भाषा में, just because he had a great impact of Odia on his life. और इन्होंने अपना जो पोइटिक कलेक्शन है जो भी रिप्रेजेंट किया है उसमें से 7 किताबें उड़िया में हैं, बाकी सारी इंग्लिश में आ जाती हैं। His short stories and poems were initially rejected by several publisher until his poems were published in international literary journals. He was invited to participate in Iowa, यहाँ पे लोवा नहीं है, इयोवा है, ये यूनाइटेड स्टेट का एक छोटा सा स्टेट है, which brought him international exposure. Starting में जब इन्होंने अपना पोएटिक करियर स्टार्ट किया तो इनको बहुत सारा जो, जो पब्लिशर है वो रिजेक्ट कर रहे थे, इनकी क्रिएशंस को कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल रहा था। लेकिन जब इनको इयोवा में इंटरनेशनल समिट जब हुआ एक लिटरेचर का, तब इनको जब सम्मानित किया गया, वहाँ पर इन्होंने अपनी पोइट्री को जब एक्सप्लेन किया तो उसके बाद धीरे धीरे इनको रिकॉग्निशन मिलना स्टार्ट हो गया था। Mahapatra was part of a trio of poets who laid the foundations of Indian English poetry, which included A.K. Ramanujan and R. Parthasarathy. इनके कंटेम्प्रेरी राइटर्स जो ऐसे अगर हम ले जिन्होंने इंडिया में इंग्लिश पोएट्री को इंग्लिश पोएट्री को मतलब बहुत जो एक फाउंडेशन दी है, एक बेस जो तैयार किया है, वो है ए के रामानुजम और आर पार्थसारथी। उसी के साथ ये भी उसी एक ट्रियो का हिस्सा है। अब हम बात करते हैं इनके नोटेबल अवार्ड्स के बारे में। नोटेबल अवार्ड्स में इनके आ जाते हैं जो इनको मिलता है 1975 में जेकब ग्लैस्टन मेमोरियल अवार्ड, 1980 में मिलता है the Japan Foundation visitor award, 1978 में इनको मिलता है कल्चरल अवार्ड विजिटर ऑस्ट्रेलिया, और हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो ये है Sahitya Akademi award for relationship. इनका एक पोएटिक वॉल्यूम आता है रिलेशनशिप, जिसके लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड 1981 में दिया जाता है।
He is the first Indian poet to win a Sahitya Akademi award for English poetry. ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि साहित्य अकादमी अवार्ड जो सबसे पहले इंग्लिश के लिए किसे दिया गया है तो वो है आर के नारायण, ठीक है, नारायणन। और अगर पूछा जाए कि पोएट्री के लिए, इंडियन इंग्लिश पोएट्री के लिए अगर सबसे पहले साहित्य अकादमी अवार्ड जो इंग्लिश का दिया गया है वो किसे दिया गया है, तो वो मिला है इनको जयंत महापात्रा को। ठीक है, he is the first Indian poet to win a Sahitya Akademi award for English poetry. 1995 में इनको मिलता है Indo Soviet cultural exchange writer award USSR का। 2009 का जो ईयर है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है इनकी लाइफ में। इनको एलन टाटे पोएट्री प्राइज मिलता है, सार्क लिटरेरी प्राइज भी मिलता है और इसके साथ साथ इन्हें Tata literature life time achievement award जो मुंबई में हेल्ड होता है मोस्ट ऑफ ये, वहाँ पर इनको ये प्राइज भी दिया जाता है। और हमारे लिए लिटरेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट जी चीज़ आती है 2009 की, वो जयंत महापात्रा की लाइफ का क्या है कि पद्मश्री अवार्ड दिया जाता है 2009 में, जो इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। ठीक है, लेकिन 2009 में जब इनको पद्मश्री मिल जाता है तो उसके कुछ साल, सालों बाद ही return the Padma Shri award in 2015 to protest against rising intolerance in India. India में जब 2014 में जो चेंजेस आते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में, यानी कि कांग्रेस की सरकार पहले चल रही थी, उसके बाद में अब जब यहाँ पर बीजेपी आने लग जाती है तो उसके बाद काफ़ी मुद्दे नए नए शुरू होते हैं और यहाँ पर एक प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है इंटॉलरेंस का, माइनॉरिटीज़ के खिलाफ। ये सुनने में आता है कि इंडिया के लोग ही जो अपर कास्ट वाले हैं या जो जनरल कास्ट वाले हैं वो एक इंटॉलरेंस की भावना रखते हैं माइनॉरिटीज़ के लिए। तो ऐसा प्रोटेस्ट होने लग गया तो बहुत सारे लोगों ने अपने जो अवार्ड्स थे वो इंडिया, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा उनको दिए गए थे वेरियस टाइम्स पे, वो उन्होंने रिटर्न करना शुरू कर दिया। और उसी टाइम पे इन्होंने भी जो अपना पद्मश्री अवार्ड था जो इनको 2009 में मिला था वो इन्होंने इनको लौटा दिया था। और इसके साथ साथ जैसे ये रेवेंशॉ यूनिवर्सिटी है जहाँ पर इन्होंने काफ़ी समय तक पढ़ाया भी है, he received honorary doctorate by Ravenshaw University in second May 2009। इसके साथ साथ इन्हें उत्कल यूनिवर्सिटी है उड़ीसा की, वहाँ से इनको डीलिट की उपाधि भी मिली थी। ठीक है, अब बात करते हैं आगे। इन मई 2019 यानी 2019, थोड़ा टाइम पहले ही, he became the first ever Indian English poet to become a fellow of the Sahitya Akademi. Sahitya Akademi institution जो है, जो ट्रस्ट है, उसका इनको एक फेलो मेंबर भी बनाया गया है, जो पहले ऐसे पोइट हैं इंडिया के, इंग्लिश के ऐसे पोइट हैं। He is editor of Chandrabhaga the literary magazine. एक और इंपॉर्टेंट इनके बारे में आता है कि ये खुद बहुत सारे जर्नल्स में इनके जो क्रिएशंस है, जिनकी जो पोइट्री है वो पब्लिश होती है, लेकिन खुद भी ये एक जर्नल पब्लिश करते हैं जिसका नाम है चंद्रभागा।
अब हम आगे बात करने वाले हैं इनके नोटेबल वर्क्स के बारे में। बहुत सारे वर्क्स हैं, ईयर आप याद रखें नहीं रखें डजेंट मैटर, लेकिन जो साहित्य अकादमी अवार्ड जो इनको मिला था वो जरूर याद रखना है, ठीक है। Swayamvar and other poems, hunger, a reign of rights, life science, relationship, मैंने इसके पहले ही स्टार लगाया हुआ है आगे, और बाया राजा ये उड़िया में है, और dispossessed nests, temple, shadow space poems, सबके ईयर आगे मेंशन किए गए हैं। फिर है burden of waves and fruits, burden of waves and fruits, the green gardener and the other stories, bare face poems, Tikki Chaya, Samparks, Tikki Chaya Odia में है, random descents, close the sky ten by ten, ये इनका फर्स्ट पोइटिक वॉल्यूम था, a whiteness of bone, summer, dawn at Puri, door of paper, essay and memoirs, memoirs भी लिखे हैं हम, इनके आगे थोड़ा डिटेल भी पढ़ने वाले हैं अभी, द लाइफ ऑफ डॉन्स। इसके अलावा इनकी कुछ पोइट्री कलेक्शन के बारे में जो हमने अभी बात की, आगे थोड़ी मेरी बहुत जल्दी जल्दी इसको नोट्स बनाया गया था तो थोड़ा टाइम नहीं मिला, टाइम की कमी थी, बट फिर भी आप कोशिश किए समझ सकते हैं। Close the sky ten by ten nineteen seventy one में आता है ये, ये कंटेन करता है फोर्टी नाइन पोइम्स को। कितनी पोइम्स को? फोर्टी नाइन पोइम्स को कंटेन करता है। A big stamp of his own solitude and silence, ये इस पोइम है। This collection open with a poem called loneliness. Loneliness नाम से एक पहली, सबसे पहली पोइम आती है। A big stamp of his own solitude and silence, ये इसकी खास चीज़ें हैं। And unfolds his world of images, इसमें आपको Jayant Mahapatra की खुद की जो कल्पना वाली जो दुनिया, दुनिया है उनकी जो कल्पनाओं से भरी हुई, उसकी इमेजेस आपको देखने को मिलती हैं। फिर है Swayamvar and other poems. Swayamvar and other poems ये 1971 में ही आता है। ये फर्स्ट पब्लिश किया गया था, पब्लिश पहले ये हुआ था। इसमें 33 पोइम्स हैं। ये वीव हुई हैं यानी बुनी गई हैं किसके ताने बाने में, इंडियन सेंसिबिलिटी एंड इमेजेस। भारतीय जो संवेदनाएं जो आपको देखने को मिलती हैं, जो इमोशंस आपको देखने को मिलते हैं, उनका ताना बाना बुना गया है, जिसमें बहुत अच्छी अच्छी पॉइंट्स हैं, जैसे the bride, tradition, child and teacher, traffic constable, blind singer in train. ये कुछ ऐसी पॉइंट्स हैं जो कैरी करती हैं इंडियन हॉलमार्क को, यानी कि पूरे सटीक भारतीयता को दिखाती हैं। स्पेशली ये verbal portrayal of Orissa. Orissa का एक आपको एक शाब्दिक, एक मौखिक जो आपको जरिया देखने को मिलता है, वहाँ का कंटेम्प्रेरी जो लोग हैं, वहाँ की जो सोच है, वहाँ का जो खान पान है, वहाँ का जो रहन सहन है, वहाँ की जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज का जो इम्पैक्ट है, वहाँ का जो ट्रेडिशन है, रिचुअल्स है, वो सारी इतने अच्छे से आपको एक ब्लेंड देखने को मिलता है इनकी पोइम्स में, ठीक है।
देखिए, through these poems Mahapatra tries to express Indian tradition, tradition, scenes and experiences. Specially अपने ऐसे सीन्स इन्होंने क्रिएट किए हैं जो इनके अपने एक्सपीरियंसेस को भी बताते हैं। ठीक है, फिर आता है इनका एक और poetic volume a father's hour 1976 में आता है। इसमें चार पोइम्स है, दो लॉन्ग है जिसमें परफॉर्मेंस पहली बड़ी पोइम है जिसमें एट सेक्शंस हैं। फिर उसके बाद आता है the twenty fifth anniversary of our republic 1975, इसमें ट्वेंटी सेक्शंस बनाए गए हैं। इसके अलावा दो छोटी पोइम्स और हैं जिसका नाम है लेवल और assassination. These four poems deal with his experimentation with form and language. In these poems, Mahapatra again takes a deep plunge into myths, history, ritual and in social life here. वही सारी चीज़ें हैं कि यहाँ का मिथ, यहाँ की हिस्ट्री, उड़ीसा की स्पेशली, उसको बताने की कोशिश यहाँ पर की है। आगे बात करते हैं रेन ऑफ राइट्स के बारे में। Much acclaimed poetry collection which includes famous poems as dawn at Puri, hunger. बहुत ही अच्छा जो एक पोइटिक कलेक्शन है जिसने बड़ी रिकॉग्निशन हासिल हासिल की है वो है ये। Here Mahapatra blends his inner and outer world with the symbol, symbols and images drawn from the world of nature, science and feelings, uh, feelings. And one more thing, woman is the one most dominating themes of his collection. ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं हम अगले कलेक्शन के बारे में विच इज वेटिंग. हियर महा, अ, ये जो Jayant Mahapatra है वो यहाँ पर, यहाँ पर एक बहुत मेच्योरिटी को शो करते हैं और उनका स्ट्रॉन्ग कम्युनियन जो है सराउंडिंग्स के लिए उड़ीसा में, उड़ीसा का वो दिखाई देता है। The recurrent themes of his collection are stone priest, ruin of temples and shrines, widows, prostitutes, children, river, light, dust, death and stones. तो ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर देख, तो ये सारी चीज़ जो थीम्स है वो देखने को मिलती हैं। अब हम बात करते हैं इनके आगे के पोइटिक वॉल्यूम की, जिसका नाम है the false start. The false start में इन्होंने क्या बताया, this collection carries there three sections, three main stages of life, जिसमें childhood, middle age and old age को बताया गया है। This collection contains images like moon, ash, voice, silence, loneliness, heart, earth, cruelty etcetera को बताते हैं। बहुत अच्छी अच्छी, मतलब इन्होंने थीम्स बड़ी अच्छी निकाली हैं, बड़ी अच्छी सी चीज़ों को लिया है। ठीक है, फिर है रिलेशनशिप, जिसके बारे में हमने बात की थी, 1980 में आता है ये, और 1981 का इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिलता है। ये इनका एपिक वर्क कहा जाता है, कंटेन करता है 12 सेक्शंस को। इसमें जो एपिग्राफ है ड्रॉन किए गए हैं वॉल्ट विटमैन का एक सॉन्ग्स ऑफ माई सेल्फ है, यानी इनका वॉल्ट विटमैन जो पोइट है, पोइट एंड राइटर है, उनके साथ इनके काम को कंपैरिजन किया गया है। ठीक है, महापात्रा जो है वो क्या करते हैं, Mahapatra break his land, its history, myths, cultural activities को लेते हैं, ब्लेंड करते हैं within the mould of his own history and memories. मतलब उड़ीसा का जो एक इम्पैक्ट इनके ऊपर है चाइल्डहुड से, उन सारी मेमोरीज को इन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस के साथ ब्लेंड करते हुए लिखने की कोशिश की है और कंसर्न फॉर सोसाइटी तो इनमें है ही है। ठीक है, अब हम बात करते हैं लाइफ साइंस के बारे में। इनका आगे का जो एक पोइटिक वॉल्यूम है वो क्या करता है, marks a new phase in the poetic journey. बड़ा अच्छा एक नया फेज इनका पोइटिक जर्नी का जो स्टार्ट होता है लाइफ साइंस के थ्रू इनका पोइटिक वॉल्यूम है। Half way between his own history, his childhood and memories and myths sorry of the land along with realities lying at the ground. वो सारी फीलिंग्स में हम बार बार एक ही चीज़ को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इन्होंने सारे सर्कमस्टेंसेस जो इनके अराउंड थे उन सबको लेने की कोशिश की है। फिर है burden of waves and fruits, इसमें 48 पोइम्स है। ये कलेक्शन जो है डिस्कस करता है some common images and themes के बारे में which are recurrent in the poems of Jayant Mahapatra but with a new meaning and new treatment all together. नई चीज़ों को लेकर आता है। इसी तरह इसका है नया एक और पोइटिक वॉल्यूम है दैट इज ऑफ टेम्पल। ये इनका लॉन्गेस्ट पोइम है temple. In this poem the persona moves in a world varied and public rather private. और इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो सात सेक्शन में है and second into eight and third into four. यानी आप फोर देख सकते हैं कि आप इनको कितनी बड़ी बड़ी लॉन्गर पोइम्स इन्होंने लिखी हैं। जॉन मिल्टन की याद आ जाती है, है ना, कितनी बड़ी बड़ी पॉइंट्स लिखते हैं। ए वाइटनेस ऑफ बोन इनका ये जो 1992 में आया था, ये 59 पॉइंट्स को कैरी करता है। The title of this collection symbolize general themes of the these poems. It suggest lifelessness, bone के साथ ही मतलब वाइटनेस ऑफ बोन मतलब है ना, तो मतलब सिंबलाइज कर रही है इनकी पोइम्स की कैसा कुछ हो सकता है, डेथ को, melancholy nature of an nature and tragedies of the land. यानी कि हमारे आसपास कुछ अगर ट्रेजिडीज होती हैं या बहुत सारी ऐसी कंडीशंस आती हैं कि हम अकेले भी होते हैं, फील करते हैं, अकेलापन फील करते हैं, मृत्यु को देखते हैं, लाइफलेसनेस कि कई बार ज़िंदगी है लेकिन उसका जीने का आनंद नहीं है, तो वो सारी चीज़ें जो हम फील करते हैं, राइटर ने यहाँ पर फील की हैं, पोइट ने, वो उसने इन 59 पोइम्स में बताने की कोशिश करी है। ठीक है, आगे देखिए बेयर फेस, ये इनका 2000 में आया था collection. The poems in this collection shows personas, uh, personas obsession, person's obsession with symbol and imagery depicting bare realities of history and his time. फिर है रैंडम डिसेंट 2005 में आता है। The compilation carries persona's random thoughts that has been portrayed in earlier works in a new perspective. यानी कि इन्होंने अपने ही थॉट्स को जो अपने इन्होंने जो पहले काम जो किया है, जो पोइट्रीज इन्होंने क्रिएट की है, उसी को एक डिफरेंट वे में क्रिएट करने की नया पर्सपेक्टिव में, नई सोच के साथ लाने की कोशिश की है। जैसे वो एक टाइटल आता रहा है थोड़े टाइम पहले, रिश्ता वही सोच नहीं, कुछ ऐसा सा ही कुछ चेंजेस के साथ। This compilation is divided into three section, three sections में ये आता है। फिर आता है लैंड, ये आता है 2013 में, 31 पोइम्स हैं। These poems, uh, the poems in this collection deals with the theme of land. Obviously है कि लैंड के बारे में ही बताया गया है। इसके साथ साथ इन्होंने किसके बारे में बताया है, रिवर का, स्टोन का, डोर, शेडो, हंगर, जैस्मिन, छोटे छोटे जो माइनर चीज़ें हैं जिनको हम नॉर्मली अवॉइड भी कर देते हैं, देख के अनसुना कर देते हैं, ऐसी चीज़ों को भी इन्होंने लिया है। अब इनके बारे में बात करते हैं। इन्होंने कुछ शॉर्ट स्टोरीज लिखी हैं। The Green Gardener and the Other Stories 1977 में आया था, and Under the Pines 1979, Bells for a Bull 1977 में। इनका कुछ प्रोज वर्क है वो है डोर ऑफ पेपर्स। हमने पहले बात की थी कि इन्होंने कुछ मेमोर्स भी लिखे हैं, Door of Papers, Essay and Memoirs 2006 में। भोर मोइत्रा कनाफुला इन उड़िया, ये 2011 में आया था। He also wrote a book on the history of Odisha. बहुत इंपॉर्टेंट राइटर हैं, बहुत कंटिन्यू कर रहे हैं आज भी राइटिंग्स को, है ना। Some of the reputed journals that has that have published his poems are, मतलब यहाँ पर uh, बात कर सकते हैं कि Ariel, Critical Quarterly, Times Literary Supplement, Boundary, Hudson Review, Sewanee Review, Helix Iron, the Bombay Literary Review, Cross Currents, Chandrabhaga तो इनका खुद का जर्नल है, his own journal which was devoted to the new Indian writing. In new Indian writings में जो बड़े बड़े जो नए नए लोग आते हैं, नए नए लेखक आते हैं, कवि आते हैं, है ना, व्यंग्यकार हैं, क्रिटिक हैं, उन सब के बारे में कुछ ना कुछ इनके बारे में एडिशन आता रहता है, है ना। ये चंद्रभागा हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बात करते हैं इनकी उड़िया पोइट्री के बारे में। बाली द विक्टम, कहिबे गौतीय कथा, I tell a story 1995 में, बया राजा, इसके बारे में हमने बात की थी, द मैड एम्परर, इनका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी आ चुके हैं। टिक्की चाई, अ लिटिल शेडो, चाली यानी वॉकिंग, जुदीबा गपति, even if it is a story, Smriti परे खिचती, अ स्मॉल मेमोरी, है ना। ये उड़िया लैंग्वेज है, हमें भी, मुझे भी नहीं आती, तो ये जो एक इंग्लिश वर्जन इनका जो आ चुका है वो हम बात कर रहे हैं, इनके डिस्कस कर सकते हैं। जयंत महापात्रा के बारे में लक्ष्मी नारायण भट्ट जो हैं, इन्होंने भी काफ़ी अपना एक इनकी पोइट्री के ऊपर काफ़ी थीसिस किया है। इन्होंने इनकी पोइट्री के फेजेस को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है। द अर्ली पीरियड जिसमें close the sky ten by ten nineteen seventy one था, ए फादर्स आवर था, a period of apprenticeship largely derived in nature. इन्होंने बहुत, बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो नेचर के बारे में बताने की कोशिश की है। इनका जो मिडिल पीरियड आता है पोइट्री पोइट्री का, जिसमें the reign of rights, the false start, ये वो पीरियड था जब ये इन्वेंटिनेंस कर रहे थे एंड एक्सपेरिमेंटेशन एक्सपेरिमेंटेशन कर रहे थे, यानी कि अपनी अपनी ही क्रिएशन के साथ कुछ नया करने की कोशिश कर रहे थे। ये वो पीरियड है इनका। और द रीसेंट पीरियड इनका क्या है, जैसे रिलेशनशिप है, सॉरी जैसे रिलेशनशिप है 1980 में आया था, ए वाइटनेस ऑफ बोन, ये वो पीरियड है जब ये प्रोफाइंड थे maturity in thoughts and expression. जब ये इतनी पोइट्री लिख चुके थे तो इनके अंदर एक मेच्योरिटी आ जाती। धीरे धीरे सबके साथ ऐसा होता है कि धीरे धीरे हमारे जो थॉट्स है वो मेच्योर हो जाते हो जाते हैं। पहले कोई जैसे एक बच्चे हैं, शरारती हैं, अपनी ही धुन में लगे रहते हैं, फिर जैसे जैसे वो बड़े होते हैं, एडोलसेंस होते हैं, तो अकेला रहने लग जाते हैं, कुछ इंट्रोवर्टेड हो जाते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा एक्सट्रोवर्टेड हो जाते हैं ना। तो एक एक टाइम पीरियड होता है हर चीज़ के चेंज होने का। धीरे धीरे जब वो एक्सपीरियंस करते हैं, नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, तो एक मेच्योरिटी का जो सेंस है वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है। तो वही चीज़ें इनके इनकी पोइट्री में भी झलक रही हैं, जिसको जो लक्ष्मी नारायण, जो इनके बारे में हमने अभी देखा, लक्ष्मी नारायण भट्ट, इन्होंने फील किया है कि इनके जो पोइट्री कलेक्शन है इनको अगर ध्यान से पढ़ा जाए तो ये भी तीन फेजेस में दिखाई देता है। इनका जो रिसेंट पीरियड है वो बड़ा मेच्योर है, बड़ा मेच्योरिटी थॉट्स में, इनके एक्सप्रेशन में आ चुकी है, वो चीज़ें यहाँ पर दिखाई देती हैं। अब बात करते हैं जितनी बातें हमने अभी तक की हैं इनको अगर कंक्लूड किया जाए, शॉर्ट में बताया जाए, तो इनकी जो पोइट्री है उसमें क्या-क्या थीम्स दिखाई देती हैं, इनकी मेन थीम्स क्या है। पहली चीज़ इंडियननेस, ठीक है, इंडियननेस को इन्होंने कंफर्म बताया है कि भारतीयता क्या है, कैसे हमारी यहाँ की माइथोलॉजी, हमारे यहाँ की जो दंत कथाएँ हैं, जो रिलीजियस रिलीजन है, जो फिलोसफी है, हमारे यहाँ का जो आदर्श है, किन विचारधाराओं को लेकर हम चलते हैं, जीते हैं, रहते हैं, हिस्ट्री को बताया है, यहाँ के टाइम को बताया, सोशल सिनेरियो को बताया है, यानी हमारा जो जो समाज है, समाज के जो लोग हैं, यहाँ के जो रिचुअल्स हैं, यहाँ के जो तौर तरीके हैं, चाहे पहनावा है, फैमिली रिलेशन है, लव है, ये सारी चीज़ों को इंटीग्रेटेड मैनर में इन्होंने कलेक्ट करने की कोशिश की है। अब बात करते हैं थीम्स इसकी और आगे क्या है इन्होंने जो ली हैं। आई थिंक ऐसी कोई जो थीम है लाइफ के एस्पेक्ट ऐसा कोई नहीं होगा जो इनको इन्होंने ना छुआ हो। जैसे नेचर है, सर्च फॉर सेल्फ है, थ्योरी ऑफ पोएटिक क्रिएशन है, silence, fear and pain, politics, alienation, anti heroic and absurd, east west encounter, transculturalisation, local colour, हर चीज़ को इन्होंने लेकर एक बाइंड अप किया है, एक ब्लेंड दिया है। बड़े अच्छे राइटर हैं, आप इनके अगर कभी मौका मिले तो आप इनकी क्रिएशंस को ज़रूर पढ़ें, आपको सच में अच्छा लगेगा कि कितना अच्छे तरीके से इन्होंने इनको बताने की कोशिश की है। तो अभी के लिए हमारे वीडियो को करते हैं समाप्त। आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे एक और नए राइटर के साथ, उनकी सारी क्रिएशंस के साथ। तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपना कमेंट जो है, अगर आपका जो भी कोई फीडबैक होता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर ड्रॉप करें। Thank you.